Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? सब मजा में, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? और मैं हूं शिप्रा तिवारी, बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सको। चलो, लास्ट क्लास में क्या पढ़ाया था? लास्ट क्लास में मैंने आपको टॉन्सिल्स के बारे में पढ़ाया था। हालांकि जो पढ़ाया था उसमें मैंने बकीनेटर आपको एक चीज़ नहीं बताई थी, मैंने हार्ड पैलेट सेपरेट करता है, मैंने आपको फेरिंग्स पढ़ा दिया था। फेरिंग्स का मैं अभी आपको रिवीजन नहीं करा रही हूँ क्योंकि रेस्पिरेटरी सिस्टम में हम लोगों ने ऑलरेडी फेरिंग्स के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। उसमें मैंने आपको यूव्यूला का भी रोल बताया है, उसमें मैंने आपको एपिग्लॉटिस का भी रोल बताया है, सब कुछ बताया है। You, you have to watch the lecture that, uh, कौन सा वाला, प्रोसेस ऑफ सॉलोइंग, वो ज़रूर देखना मेरे प्यारे बच्चों, क्योंकि उससे आपको समझ में आ जाएगा। और दोनों में सेम होता है, बस बात यह है कि वहाँ पर हम लोगों ने ट्रैकिया के रेफरेंस में पढ़ा था, यहाँ पे हम ईसोफेगस के रेफरेंस में पढ़ रहे हैं, ठीक ठीक। तो लास्ट क्लास में जो चीज़ रिवाइज करवानी थी वो है मेरी टॉन्सिल, ठीक है। तो टॉन्सिल जो है एक होती है आपकी नेजोफेरेंजियल पार्ट में, ठीक है, एक होती है नेजोफेरेंजियल पार्ट में, इसे हम कहते हैं नेजोफेरेंजियल टॉन्सिल या फेरेंजियल टॉन्सिल, इसी को आप एडिनॉइड भी कहते हो। उसके बाद जब आप मुंह खोलते हो तो वन पेयर होती है आपकी पैलेटाइन टॉन्सिल बच्चों, एक होती है जीभ के पास which is called as lingual tonsil बच्चों, ठीक है। और एक आपके पैल इसके साइड साइड में होती है, ये जो टॉन्सिल दिख रहा है आपको ऊपर की ओर, इसके साइड साइड में होती है, it is called as tubal tonsil. तो ये जो टॉन्सिल होती है they make a ring like structure, look at this area, so they make a ring like structure. सबसे पहले होती है फेरिंग्स के पास फेरेंजियल टॉन्सिल, उसके साइड में होती है ट्यूबल टॉन्सिल, और उसके बाद आपके मुंह में जीभ के साइड साइड में या लटकती हुई दो लड्डू जैसे दिखती है, it is called as palatine, और आपकी जीभ के पास होती है पीछे की ओर लिंगुअल टॉन्सिल, ठीक है। टॉन्सिल हो गया। आज हम लोग पढ़ेंगे अपने प्यारे प्यारे दांतों के बारे में, ठीक है। Buccal Cavity में क्या क्या कंप्लीट हो गया है? Buccal Cavity में पैलेट हो गया, Buccal Cavity में चीक्स, वेस्टिब्यूल, गम्स, ठीक है। अच्छा, गम्स का यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, जैसे आपको ये पिंकिश पिंकिश गम दिख रहे हैं ना, लिख देती हूँ मैं, टर्मिनोलॉजी पे जरूर ध्यान देना, ठीक है। तो गम्स को हम लोग कहते हैं जिंजाइवा, ठीक है, गम्स को, मसूड़ों को कहते हैं हम लोग जिनजाइवा, ठीक है। तो सारी टर्मिनोलॉजी हो गई, फॉसेस समझ में आ गया। The opening of buccal cavity into the pharynx is called as fauces, जिस ओपनिंग से खुलता है Buccal Cavity फेरिंग्स में। Gullet opening of oesophagus, glottis opening of trachea, buccinator muscle of cheek, vestibule the space in between the jaws and the cheeks, ठीक है। ये अपन लोगों ने हो गया है अपना, ठीक। तो आज अपन लोग पढ़ेंगे टीथ्स के बारे में, ठीक है। How many teeths we have बच्चा लोग, कितने प्रकार के टीथ्स होते हैं? We have incisor, ठीक है, we have incisor, we have canines, ठीक है, वी हैव, अब पीछे तो दिख ही नहीं रहा है मुझे, प्रीमोलार्स एंड मोलार्स। तो बेसिकली हमारे पास चार प्रकार के दांत होते हैं। ये तो बचपन से पैदा हुए तब से पढ़ते आ रहे हैं, कुछ नई चीज पढ़े, आ जाओ शुरू करते हैं दांतों के बारे में। किसी भी इंसान जब वो पैदा होता है, देखिए आदमी के ना दो समय पर दांत कभी नहीं होते, जब वो पैदा होता है तब और जो मरता है तब। मतलब बूढ़े लोगों के में भी हो सकते हैं, पर वैसे लोग ये कहते हैं कि जब पैदा होते तो भी दांत नहीं होते, जब मरते हैं तो भी दांत नहीं होते। पर पूरे जन्म से लेकर मृत्यु तक आपका जो Teeth है, जो आपकी Buccal Cavity में जो ये सुंदर टीथ्स होते हैं, ये इनका कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होता है। समझ में आई बात? बिना दांत के क्या ही है यार, ठीक है। तो look at the points, teeths are the characteristics feature of the human buccal cavity, ठीक है। It is a character, वो उसका कैरेक्टर है। If you don't have teeth, आपका Buccal Cavity वैसे ऐसा हो जाएगा मुंह, तो कैरेक्टर सही से दिखाई नहीं देगा। Now the upper and lower jaws rows known as maxilla and the mandible, ठीक है। Upper jaw is the maxilla, lower jaw is the mandible, जिसमें दांत लगे हुए होते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से समझना। शरीर में, शरीर में दो जगह पर इमूवेबल जॉइंट होते हैं। नीट का सवाल बन सकता है ये, याद रखना। आपसे पूछा जा सकता है कि शरीर में इमूवेबल जॉइंट कहाँ बनते हैं। हालांकि मैं आपको स्केलेटल सिस्टम में ये पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो एक होता है आपके स्कल में इमूवेबल जॉइंट, एक होता है बच्चों स्कल में, और दूसरा होता है in between the teeth and jaws, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको ध्यान से, ठीक है। तो आपके जॉज और Teeth के बीच में एक इमूवेबल जॉइंट होता है। आई बात समझ में? तो आपके स्कल जो, आपको क्या लगता है कि स्कल एक सिंगल हड्डी है? नो नो नो, आपकी खोपड़ी एक सिंगल हड्डी नहीं है। There are so many bones present into the skull, but there is sutures, ठीक है, वो स्कल्स को जोड़ते हैं। तो ये हड्डी इतनी अच्छे से जुड़ी होती है कि आपका स्कल हिलता नहीं है, आप कुछ भी कर लें, ठीक है, हिलेगा तो फिर दिमाग ही हिल जाता है। तो स्कल और Teeth और जॉ के बीच में इमूवेबल जॉइंट होता है, ठीक है। तो tooth is embedded into the jaw bone through a immovable joint called as gomphosis. इसको हाईलाइट करते हैं, ये क्वेश्चन नीट के लिए इंपॉर्टेंट है। समझ में आई बात? तो what is the gomphosis? Gomphosis एक जॉइंट होता है। What is the gomphosis बच्चों? It is a joint. कहाँ पाया जाता है आपसे पूछेंगे अगली बार, तो it is present in between the jaw and in between the teeth, ठीक है। तो ये क्या करता है कि दांतों को सॉकेट से अच्छे से पकड़ के रखता है ताकि दांत इधर उधर ना जाएं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने कॉपी में इसको हाईलाइट करिएगा। आगे बढ़ें। नाउ Let's start the structure of the tooth. दिख रहा है आप लोगों को स्ट्रक्चर ऑफ द टूथ? चलिए, टूथ के बेसिकली तीन पार्ट होते हैं, दांत के तीन पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है क्राउन, ठीक है, तो जो पार्ट आपको दिख रहा है उसे आप कहते हैं क्राउन, ठीक है। उसके बाद क्राउन जो है वो नीचे रूट की ओर जाता है, धंस जाता है जॉ पे, तो जिस एरिया पे धंसता है, जहां से घुसा हुआ है, उसे आप कहते हैं नेक। और जो पार्ट आपको नहीं दिखता वो होता है रूट, ठीक है। तो suppose that this is your jaw bone, ठीक है, and this is your teeth. Okay, so this is your teeth. Okay, now what is this? This is the crown, this is the neck and this is the root. तो आपकी जो Teeth होती है वो सी एन आर होती है, तीन पार्ट में डिवाइड होती है, क्राउन, नेक और रूट। आगे बढ़े। Now listen to me very carefully, very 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 carefully. जिस बोन में, जिस बोन में आपका जो दांत धसा हुआ होता है उस बोन का नाम होता है एल्वियोलस। समझ में आई बात? आपका दांत जिस बोन में धसा हुआ है उस बोन का नाम है एल्वियोलस, ठीक है। नाउ अब ध्यान से समझेंगे सब लोग। Look at the teeth very very carefully, otherwise you will never learn. चलो आ जाओ, मैं अभी डिटेल में नहीं जा रही हूँ, मैं स्ट्रक्चर समझा रही हूँ, फिर मैं आपको वो नोट्स समझा दूंगी। देखो, look at this area, let me select a highlighter, मैं हाईलाइट कर दे रही हूँ तो आपको समझ में आएगा। Look at this area, look at the yellow yellowish one जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ, और थोड़ा ब्रॉड ले लेती हूँ, ग्रीनिश वन हो गया है ये येलो से, ठीक है। तो look at this area, okay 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 okay. This हरा one is called as enamel. क्या कहलाता है बच्चों ये? इनेमल कहलाता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इनेमल के बारे में पढ़ाती हूँ मैं थोड़ा सा, लिटिल लिटिल कुंचम कुंचम, आ जाओ। इनेमल क्या होता है? कभी आप लोगों ने दांतों को क्लीन करवाया है क्या? मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। कभी आपने दांतों पे वो मशीन चलवाई घर्र करती घर्र, कभी सोचा है आपने, देखा चलवाया है? अरे नहीं चलवाया होगा, अभी तो बहुत छोटे हो, चलो कोई बात नहीं, बताती हूँ मैं। दांत, जब आप, आप किसी का दांत मुंह फाड़ के कोई हंसता है तो हमेशा ये याद रखिए कि जो पार्ट आपको दिख रहा है ना उसके ऊपर एक कवर होता है। समझ में आई बात? तो जो पार्ट आपको दिख रहा है उस पर एक कवर होता है और उस कवर का नाम होता है इनेमल। क्या नाम होता है भैया? इनेमल। समझ में आई बात? जो पार्ट आपको क्राउन वाला पार्ट जो आपको दिखता है ना उस पर एक कवर है, उस कवर को आप कहते हैं इनेमल। इनेमल के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ।
बच्चे में जब दांत आता है तो जैसे जैसे दांत निकलता जाता है वैसे वैसे इनेमल जो है तो वो बनता जाता है। जैसे लुक एट दिस, ठीक है, suppose that this is my tooth, it is not tooth, इतना बड़ा दांत किसी का नहीं होता है, पर जैसे जैसे जो है देखो मैं समझा रही हूँ, जैसे जैसे ये दांत बाहर निकलता जा रहा है वैसे वैसे इनेमल जो है ऊपर से नीचे की ओर बनता जा रहा है। जब दांत पूरा बाहर निकल, बाहर निकल जाता है, ठीक है, तो ये सिर्फ क्राउन तक रहता है, नीचे तक नहीं रहता है। तो इनेमल जो है जैसे जैसे दांत थोड़ा थोड़ा बाहर आएगा ये भी ऊपर से बनता जाएगा, बनता जाएगा, बनता जाएगा, बनता जाएगा। तो इनेमल जो होता है ना वो ऊपर से नीचे की ओर लाइक अ कैप बनता है, ठीक है। अच्छा एक चीज मैं आपको बताती हूँ, इनेमल इज द ना hardest part of the body, hardest part, समझ में आई बात, सबसे हार्डेस्ट पार्ट होता है, इससे ज्यादा बॉडी में कोई हार्ड पार्ट नहीं होता बच्चों, समझ में आई बात। इसमें 97% जो होता है वो होता है कैल्शियम, आपका phosphate, 3% calcium fluoride, water and other material, ठीक है। इसमें किसी भी प्रकार का कोई फाइबर नहीं होता कि इसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी आपको दिखेगी, नो, ठीक है। इनेमल को बनाने वाली जो सेल्स होती हैं, ठीक है, आ, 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 ठीक है, देखो ध्यान से, इनेमल को बनाने वाली जो सेल है, ठीक, उनका नाम होता है एमाइलोब्लास्ट। कौन सी ब्लास्ट? एमाइलोब्लास्ट, ठीक है, ये नाम याद रखना, ameloblast. The cell which forms the enamel is called as ameloblast. समझ में आई बात? Enamel contain the enamel is the hardest part of the body. Why? Because it contain the largest amount of minerals into it. इतना मिनरल बॉडी के किसी और पार्ट में नहीं पाया जाता। इवन अगर आप इनेमल के इस पार्ट में लोहे की रॉड रगड़ेंगे ना तो हो सकता है चिंगारी भी उठ जाए, क्योंकि दो लोहे की रॉड रगड़ते हैं तो चिंगारी उठती है। लोहा इज ए मिनरल, दो मिनरल्स को रगड़ेंगे तो चिंगारी उठेगी। तो सपोज दैट इनेमल एक क्या है, मिनरल है, उसके ऊपर एक लोहे की रॉड रगड़ोगे ना तो चिंगारी उठती दिखाई देगी आपको। समझ में आई बात? इतना मिनरल कंटेंट होता है इसके पास, इतना मिनरल कंटेंट होने की वजह से ये बॉडी का सबसे हार्ड पार्ट बन जाता है। The cell which forms the enamel is called as ameloblast. अब एक बार अगर इनेमल बन गया तो दोबारा जीवन में कभी नहीं बनता। सब ये सब लिखते जाना, ठीक है। एक बार वंस इन अ लाइफ लिख देती हूं मैं, ठीक। तो एक बार अगर जीवन में इनेमल बन गया तो दोबारा नहीं बनता, चाहे कुछ भी कर लो, क्योंकि जन्म के बाद जो परमानेंट सेट ऑफ टूथ आते हैं उसमें ये सेल इनएक्टिव हो जाती हैं। समझ में आई बात? कोई दिक्कत परेशानी? ठीक है, enamel done. Now next part हम लोग देखेंगे डेंटाइन के बारे में। लुक एट द एरिया, हाँ, किस कलर से हाईलाइट करूँ मैं, ब्लूइश कर लूँ क्या? ओके, रेडिश कर लेती हूँ, ठीक है। Look at this area, this brownish area, देखेंगे देखेंगे देखेंगे, ये वाला एरिया देखेंगे आप लोग जिसको मैं रेड कर रही हूँ, ये देखो, ठीक। ये जो रेड वाला एरिया आपको दिखाई दे रहा है, चलो एक ग्रीन से भी तो कर दूं ताकि इनेमल आपको क्लियर रहे। ये ऊपर का जो ग्रीन एरिया है इट इज द इनेमल, ठीक है, एंड नीचे का पूरा red one is called as, red one is the dentine, ठीक है। तो ग्रीन वन इज द बच्चों enamel and the red one is called as, red one is what, red one is the dentine, ठीक है। तो आपका इनेमल कहाँ तक है, सिर्फ आपके नेक तक है, मतलब ऊपर से क्राउन से लेकर नेक तक है, उसके नीचे नहीं है, ठीक है। जबकि डेंटाइन कहाँ तक है, डेंटाइन पूरा क्राउन से लेकर रूट तक क्या पाया जाता है, क्राउन से लेकर रूट तक पाया जाता है आपका डेंटाइन, ठीक है। देखो रेड वाला पूरा बना दिया है मैंने अच्छे से, देखो लुक एट दिस, ठीक। तो क्राउन से लेकर पूरा आपको नीचे तक दिखाई देगा डेंटाइन, ठीक। तो इनेमल हो गया और उसके बाद हो गया डेंटाइन, ये हो गया इनेमल, ये हो गया डेंटाइन। अब समझिए what is the dentine. Dentine is the second part of your tooth, ठीक है। इट कंटेन uh, करीब 70% के आसपास calcium phosphate, it also have some fibre, some proteins, ठीक है। डेंटाइन जो होता है uh, वो जीवन में एक से दो बार, दो बार बनता भी है, क्योंकि एक बार मिल्क सेट और परमानेंट सेट, ये क्राउन से लेकर पूरा रूट तक होता है, ठीक है। Dentine is the second hardest material of the body. समझ में आई बात? Dentine is the second hardest material of the body. पूरा क्लियर कर रही हूं, अब ध्यान से देखना क्यों। देखो इस जॉ, ये तो बोन हो गई आपकी, ये वाली जो हो गई दिस इज द बोन जो ब्राउनिश ब्राउनिश दिख रही है, it is the bone, it is called as alveolus bone, ये ब्राउन वाली, ठीक है, it is the alveolus bone. उसके बाद हाँ, इनेमल हो गया, डेंटाइन हो गया, ये मसूड़े रेड रेड वाले इस मसूड़े जिंजाइवा, ठीक है। अब ध्यान से समझना, देखो बोन के बीच में मैं आपको दिखाई दे रही हूं, तब बोन के बीच में और डेंटाइन के बीच में, बोन के बीच में और डेंटाइन के बीच में आपको ऐसा एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। लुक एट दिस स्ट्रक्चर, ये दिख रहा है आपको ब्लूइश कलर का, ब्लूइश पिंकिश, इसको आप कहते हैं पेरिडोंटल लिगामेंट या पेरिडोंटल मेम्ब्रेन। समझ में आई बात? तो आप इसको क्या कह रहे हैं, periodontal membrane. This is called as periodontal ligament या पेरिडोंटल मेम्ब्रेन। ये किसके बीच में होता है, डेंटाइन के बीच में, और कहाँ होता है आपके दैट बोन के बीच में। तो डेंटाइन और बोन के बीच में एक मेम्ब्रेन होती है which is called as periodontal membrane. Periodontal ligament या पेरिडोंटल मेम्ब्रेन एक चीज सिक्रीट करती है ओवर द डेंटाइन। ये जो लाइन आपको दिख रही है ना डेंटाइन के ऊपर ब्लैक कलर की, जिसको मैं ड्रॉ कर रही हूँ, देखो रेड कलर से, ये देखो, ठीक दिख रही है, ये देखो, ये ड्रॉ कर दिया मैंने डेंटाइन के जस्ट ऊपर, ये जो रेड कलर का पूरा दिखाई दे रहा है ये सब जगह होगा, पूरा ही ड्रॉ कर दे रही हूँ, नहीं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक, this line is called as cement, this line is called as cement या सीमेंटम। तो क्या सीखा आपने? डेंटाइन ब्राउन वाला पार्ट, इसके ऊपर रेड वाला पार्ट, द रेड वाला part is called as cement. Who will make the cement? This periodontal membrane will make the cement around the dentine. तो डेंटाइन को आसानी से कोई, अ, जो है तो डैमेज नहीं कर सकता, समझे बात को? डेंटाइन को आसानी से कोई डैमेज नहीं कर सकता, चाहे कोई कुछ भी कर ले। So periodontal membrane secretes the cement over the dentine, जिसकी वजह से दांत और म-, जो है तो, अ, क्या कहते हैं, मजबूती से बोन से जुड़ा हुआ होता है और गोम्फोसिस जॉइंट बनाता है। पेरिडोंटल मेम्ब्रेन समझे आप? पेरिडोंटल मेम्ब्रेन्स के पास बहुत सारे फाइबर्स भी होते हैं, शार्पीज फाइबर, जो कि और स्ट्रॉन्ग बना देते हैं अटैचमेंट, ठीक है, समझे आप? तो ऊपर हो गया इनेमल, दूसरा हो गया सिम-, अ, डेंटाइन, डेंटाइन के ऊपर एक, अ, लेयर है जिसे आप सीमेंट कहते हैं। सीमेंट को किसने बनाया? पेरिडोंटल मेम्ब्रेन ने। पेरिडोंटल मेम्ब्रेन कहाँ है? जॉ और सीमेंट, जॉ और दांत के बीच में। तो पेरिडोंटल मेम्ब्रेन दांत के ऊपर बनाती है सीमेंट, जो उसकी रक्षा करता है। Cement is the second hardest material of the body after the enamel. तो लोग इनेमल को कहते हैं it is the hardest part of the body, dentine को सेकंड हार्डेस्ट। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली सीमेंट डेंटाइन के ऊपर ही तो है, देखो डेंटाइन के ऊपर ही तो है, तो कोई टेंशन ही नहीं है। पर actually cement is the second hardest part of the body. आगे बढ़े, नाउ देखेंगे ये जो छेद आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है, it is called as apical foramen. इस एपिकल फोरामेन के से गुजरती हैं, मैं कोई और कलर सेलेक्ट कर लेती हूँ, let me select green colour, ठीक है। तो इस एपिकल फोरामेन से बहुत सारी नर्व्स और ब्लड वेसल गुजरती हैं डेंटाइन के अंदर और जाकर एक स्पेस लाइक स्ट्रक्चर बनाती हैं डेंटाइन के अंदर, which is called as pulp cavity. इस पल्प कैविटी के अंदर एंट्री होती है बहुत सारे नर्व्स और बहुत सारे ब्लड वेसल्स की, जो कंटिन्यूअसली दांत को न्यूट्रिशन, अ, सेंसेशन ये सब प्रोवाइड करती हैं। अच्छा तुम मुझे बताओ कि जब तुम छोटा बच्चा थे तो तुम्हारे ऐसे घोड़े जैसे दांत थे जैसे अभी हैं? नहीं होंगे ना। जब तुम छोटे थे तो तुम्हारे दांत भी छोटे हुआ करते थे। क्यों? क्योंकि उस समय पर एपिकल फोरामेन जो है, जो छेद है नीचे से, जहाँ से न्यूट्रिशन सेंसेशन जब जा रहा है दांतों के अंदर, वो धीरे धीरे जाता था। पर जैसे आप बड़े होते गए, न्यूट्रिशन और सेंसेशन यहाँ पर जो है बहुत जल्दी जल्दी पहुँचने लगा, तो आपके दांत बड़े हो गए। पर एक समय के बाद क्या आपके दांत बड़े होते गए? ऐसे तो पता चला बड़े होते गए तो दरवाजे के पास पहुँच गए और पूरा जो है तो दरवाजा चीर के बाहर हो गए। इतने बड़े दांत होते हैं क्या? नहीं, क्योंकि एक समय के बाद आपका ये जो छेद है जो रूट में बना हुआ है, जिससे न्यूट्रिशन पहुँच रहा है, पोषण पहुँच रहा है, सेंसिटिविटी पहुँच रही है, वो बंद हो जाता है। तो उसके बाद सेंसेशन तो पहुँचता है क्योंकि नर्व तो काम करेंगी, पर न्यूट्रिशन नहीं पहुँचता, जिसकी वजह से आपके दांतों की ग्रोथ बंद हो जाती है।
इसलिए जिनके दांतों को बहुत समय तक खाना मिलता रहता है इस छेद से, उनके दांत बड़े बड़े हो जाते हैं, जिनको नहीं मिलता उनके दांत छोटे छोटे हो जाते हैं, ठीक है। जैसे कि हाथी के इंसीजर्स, हाथी के इंसीजर, हाथी के दांत देखें कितने बड़े बड़े, उनका एपिकल पोर जो है कभी फोरामेन पोर छेद कभी बंद ही नहीं होता। हाथी के दांत तोड़ लो ना तो फिर वो बड़े हो जाते हैं, उतने बड़े, ठीक है। तो हाथी के दांत कभी जो है तो बड़े ही, मतलब छोटे ही नहीं होते, बड़े ही रहते हैं, ठीक है। और जब हम लोग जब डॉक्टर के यहाँ जाते हैं ना तो वो यहीं से ये जो यहाँ से छेद कर लेता है डॉक्टर और ये पूरा सामान बाहर निकाल देता है, क्योंकि जब कोई कीड़ा लगता है तो इनामल को छेदता हुआ, डेंटाइन को छेदता हुआ आपकी पल्प कैविटी में पहुंच जाता है, पल्प कैविटी में पूरे ब्लड वेसल नर्व्स वो उसको डैमेज कर देता है। तो डॉक्टर यहाँ से छेद करके पूरा सामान बाहर निकाल के सफाई कर देता है, जिसको आप कहते हैं रूट कैनाल टेस्ट। समझे कि नहीं समझे? तो दांत का स्ट्रक्चर आपको समझ में आया कि नहीं आया? पहला पार्ट इनेमल, दूसरा पार्ट डेंटाइन, डेंटाइन के ऊपर एक cover called as cementum. Who will make the cementum? Periodontal ligament और मेम्ब्रेन मेक द सीमेंटम। कहाँ होती है पेरिडोंटल मेम्ब्रेन? जॉ के बीच में, alveolus bone which is the jaw bone, और दांत के बीच में, ठीक है। चले आगे बढ़ी। तो अगर किसी का दांत बड़ा दिखे ना तो हंसना मत उसके ऊपर, समझे? क्योंकि हो सकता है उसका एपिकल फोरामेन बहुत दिन तक खुला हुआ हो बेचारे को, क्या तुम लोग ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। So let's talk about the origin. मैंने स्ट्रक्चर पूरा समझा दिया, एक्सप्लेन कर दिया, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। Now let's talk about the origin. Dentine, क्या कहते हैं, दांतों का ओरिजिन क्या है? दांतों का ओरिजिन है एक्टोमीजोडर्मल, जिसमें इनामल का ओरिजिन होता है एक्टोडर्म। बच्चों इनामल का ओरिजिन क्या होता है? एक्टोडर्म। जबकि डेंटाइन का ओरिजिन क्या होता है? मीजोडर्म। इसलिए दांत का ओरिजिन क्या हो गया? Ectomesodermal. Enamel cover the crown part of the tooth, it is the hardest material of the body. Who secrete? Ameloblast cells, ठीक है। Growth of enamel is always upper to lower direction, no fiber present into it. Composition 97% Ca3PO4 and 3% CaF2, ठीक है, 3% CaF2, no fibers present into it. ये इतना हार्ड होता है, इतना हार्ड होता है, इतना हार्ड होता है कि अगर इसमें लोहे की रॉड रगड़ी जाए तो चिंगारी उठने लगेगी। तो आगे dentine, it is the second hardest part of the body, growth lower to upper direction, नीचे से ऊपर की ओर बनता है ये। डेंटाइन जो है इसके अंदर होती है, ये डेंटाइन चारों तरफ होता है पल्प कैविटी का। Who will make the dentine? Ameloblast cells will make the enamel. Now odontoblast cells will make the dentine, ठीक है। Who will make the dentine? Odontoblast cell will make the dentine. और ये दोबारा बन सकती है, ठीक है, याद रखना। ब्लास्ट का मतलब होता है बनाना और क्लास्ट का मतलब होता है तोड़ना, तोड़ना मेरे प्यारे, मेरे लाल, मेरे बच्चों, ठीक है। Now between the root and the bones of teeth a periodontal membrane is present, ये बताया मैंने। तो सपोज that कि ये हो गई आपकी बोन और ये हो गया आपका टूथ, ठीक है, ओके।
So in between the bone, ठीक, ये हो गई आपकी बोन, ठीक, ये हो गया आपका Teeth. एक होता है पेरिडोंटल मेम्ब्रेन, ठीक है, ये तो समझ में आया, दांत और बोन के बीच में होती है पेरिडोंटल मेम्ब्रेन। ओहो हो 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 हो, पेरिडोंटल मेम्ब्रेन डेन, ये देखो पेरिडोंटल मेम्ब्रेन बना रही है, क्या बना रही है? पेरिडोंटल मेम्ब्रेन बना रही है सीमेंट, ठीक है। पेरिडोंटल मेम्ब्रेन मैं लेबलिंग भी कर दे रही हूँ। तो ये हो गया अपना रेड वाला डेंटाइन, ठीक, it is dentine, isn't it so ugly diagram, ठीक। और ये हो गया सीमेंट, समझ गए। तो ये रेड वाला हो गया बोन, उसके अंदर है Teeth, रेड वाला इज द डेंटाइन, इसके ऊपर सीमेंट भी वो बना ही लो दैट इनामल, और ये हो गया इनामल, ठीक है। तो पेरिडोंटल मेम्ब्रेन, पेरिडोंटल ब्लू वाली ये क्या बना रही है? येलो कलर का cement, is the second hardest material of the body. अगली बात करते हैं, this membrane secrete the hardest substance of the body called as cement around the dentine, समझ में आ गया, which give the strength to the joint of tooth and jaw bone, ठीक है, ये स्ट्रेंथ देती है। कॉम्पोजिशन 69% जो है वो है इनऑर्गेनिक सॉल्ट, मतलब कि सी ए थ्री पी ओ फोर जो कि इनामल में भी था, और रिमेनिंग जो है वो ऑर्गेनिक मटेरियल है, जैसे फाइबर हो गया, प्रोटीन्स हो गए, ये सारी चीज़ें, ठीक। तो अगली बार भैया ऐसा है कि जब भी खाना खाओ ना तो मीठा मत खाना, क्योंकि अगर मीठा खाओगे ना तो क्या होगा बताओ मुझे, सड़ता जाएगा दांत, दांत सड़ता जाएगा, ठीक है। और सड़ते सड़ते जो है, ध्यान से देखो, यहाँ पर खाना सड़ता जाएगा और सड़ते सड़ते खाना पल्प कैविटी में आ जाएगा और फिर पूरे ब्लड वेसल्स वगैरह को डैमेज कर देगा, ठीक है। तो सफ़ेद वाली बोन हो गई, पिंक वाला गम्स हो गया, ब्राउन वाला डेंटाइन और वाइट वाला इनेमल। आगे बढ़े, देखेंगे, टिंग टिंग टिंग। हम्म, how many teeths we have in our buccal cavity, शुरू करते हैं। We have 4 types of teeth बच्चों, ये तो हम लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा मैं पानी पी लेती हूँ, फिर जो है तो पहले मैं अपने, अ, कंठेश्वर को तो थोड़ा वो करूँ, फिर उसके बाद दांतों के बारे में पढ़ा रही हूँ। तो ये तो अपन बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। कौन कौन से? इंसीजर्स, कैनाइन्स, प्रीमोलार्स, मोलार्स, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? ये नहीं पढ़ाना, अभी मैं आपको और दांतों के टाइप्स बताऊंगी। सोचो कि ह्यूमन बींग्स में कौन कौन से टाइप के दांत होते हैं। जब तुम खिलखिला के हंसते हो तो तुम्हें कौन से दांत दिखाई देते हैं? हम्म, हमें सबसे पहले दांत दिखाई देता है इंसीजर। कौन सा दांत दिखाई देता है बच्चों? इंसीजर। चलो इंसीजर के बारे में बताती हूँ थोड़ी सी चीजें। हम्म, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हम्म चलो। So how many teeths we have? We have four types of teeth. Number one incisor, canine, premolars and molars. ये देखो प्री मोलार्स हैं ये वाले, ये वाले होते हैं इंसीजर, ठीक। ये देखो ये चारों, ये भी चारों जो हैं तो ओहो, ये चारों इंसीजर हैं भैया, ये कैनाइन है, ठीक है। ऊपर चार नीचे चार। आ जाओ, अब मैं थोड़े से तुम्हें ना दांतों के टाइप बता देती हूँ तो जिससे तुम थोड़ा सा खुश हो जाओ। चलो आ जाओ। Classification on the basis of their position, ठीक है, शुरू करें। ओके देखो, classification on the basis of their position के आधार पर कौन कौन से दांत होते हैं। सबसे पहला दांत हम लोग बात करेंगे एक्रोडोंट। कहाँ पे पढ़ा हम लोगों ने एक्रोडोंट? हम लोगों ने पढ़ा एम्फीबियाज में, ठीक है। What is the acrodont teeth? Acrodont का मतलब होता है, किस कलर से लिखूं, इससे लिखती हूँ, सुपरफिशियल अरेंजमेंट, सुपरफिशियल अरेंजमेंट, ठीक, superficial arrangement of tooth into jaw, समझ गए? तो एक्रोडोंट Teeth कौन से Teeth होते हैं बच्चों? एक्रोडोंट Teeth वो Teeth होते हैं जो कि जॉ बोन में सुपरफिशियली अटैच रहते हैं। मतलब आ, उसमें क्या होता है कि म, मतलब बहुत अंदर घुस के नहीं अटैच हैं, तो आसानी से टूट जाते हैं, ठीक है। उसके बाद प्लूरोडोंट Teeth, ठीक, प्लूरोडोंट Teeth एक ही दांत सॉकेट में अलग अलग, मतलब प्लूरोडोंट Teeth मतलब अलग अलग जगह पे अटैच हो, या साइड से देखो ऐसा अटैच है, सीधा सुपरफिशियली थोड़ा सा अंदर है पर साइड से अटैच होता है, ठीक। Now next thing is thecodont. दांत पूरा जॉ में घुसा हुआ है, we have thecodont type of teeth. तो on the basis of position there is there are three types of teeth, ठीक। Number one is the acrodont, number two is the pleurodont, number three is the thecodont. Which type of teeth we have बच्चा लोग? We have thecodont type of teeth, जिसमें दांत जबड़े के अंदर घुसा हुआ रहता है, ठीक है। नोट, चलो अब तुमने देखा कि जो दांत होता है वो सॉकेट में रूट के थ्रू जुड़ा रहता है। सॉकेट में किसके थ्रू जुड़ा रहता है? रूट के थ्रू जुड़ा रहता है। अब हम ये देखेंगे कि कितनी रूट होती है। अच्छा तुम मुझे बताओ कि तुम अपना दांत, तुम अपना जबड़ा, तुम अपना मुंह खोल के देखते हो तो तुम्हें सबसे कमजोर दांत कौन सा लगता है? मुझे तो अपने ये नीचे वाले इंसीजर्स लगते हैं, और सबसे जो ज़्यादा मजबूत जो दांत लगता है मुझे वही अपना मेरा पीछे वाला लगता है। तुम्हें भी वही लगेगा, क्योंकि जो इंसीजर्स होते हैं ना उनके पास एक ही रूट होती है, जबकि जो मोलार्स होते हैं उसमें ऊपर वाले मोलार के पास तीन रूट्स होती हैं और नीचे वाले मोलार के पास एक ही रोटी रूट होती है, इसलिए ये वाला दांत पीछे वाला भी कमज़ोर होता है, ठीक है।
ओके, तो ऊपर वाले मोलार के पास तीन रूट, नीचे वाले मोलार के पास एक रूट, और इंसीजर जो होते हैं इनमें सबसे कम रूट होती है, एक रूट, कमजोर। ठीक, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आओ। On the basis of their arrangement, come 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 come, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। सबसे पहले हम लोग देखेंगे bunodont. What is the bunodont teeth? देखो, this is the bunodont teeth. अगर आपका ये जो कस्प होता है, this is called as cusp, ठीक, ये होता है कस्प। अगर दांत का सरफेस राउंड है ऐसा, तो ये कहलाते हैं ब्यूनोडोंट टीथ। ह्यूमंस के पास ऐसे दांत होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट होते हैं लोफोडोंट टीथ। लोफोडोंट टीथ जो होते हैं ना, ये हाथी के पास होते हैं, जिसमें ग्राइंडिंग सरफेस कुछ ऐसा स्पाइरल होता है, इट इज लाइक दांत ऐसा। ओके, नाउ सेलेनोडॉन टीथ अगर आप देखें तो ग्राइंडिंग सरफेस आपको ऐसा दिखाई देगा, मतलब रुक रुक के, बहुत ज़्यादा ऐसा राउंड या रेगुलर नहीं, इरेगुलर ऐसा दिखाई देगा। जबकि आप सीकोडॉन टीथ दिखेंगे तो आपको सरफेस ऐसा पॉइंटेड दिखाई देगा, वो इसमें नहीं बनाया गया। तो हाथी के पास होता है जो आपका this type of teeth, lophodont teeth. Secodont किसी भी कार्निवोर के पास होता है, समझे कि नहीं समझे? तो अगर आपका, ध्यान से समझिए, अगर आपका ग्राइंडिंग सरफेस इरेगुलर हो, ऐसा पॉइंटेड, पॉइंटेड तो नहीं पर ऐसा दिखाई दे आपको, तो ये होता है आपका सेलेनोडॉन्ट टीथ। लोफोडॉन्ट अगर आपको स्पाइरल दिखाई दे, पॉइंटेड दिखाई दे तो सीकोडॉन्ट, और अगर राउंड दिखाई दे तो ब्यूनोडॉन्ट। तो अरेंजमेंट के आधार पर हमारे पास ये वाले दांत होते हैं, ठीक है। Okay, now classification on the basis of कि लाइफ में वो कितने बार आते हैं बच्चों, ठीक है, कितने बार आते हैं दांत, सोचो कितने बार आते हैं, दो बार। ह्यूमन बीइंग की बात कर रहे हैं ना हम लोग। तो जो दांत है तो अपने अरेंजमेंट के आधार पर पड़ा ब्यूनोडॉन्ट, सीकोडॉन्ट, सोलेनोडॉन्ट और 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 सोलेनोडॉन्ट, लोफोडॉन्ट, और आपने अटैचमेंट के आधार पर थीकोडॉन्ट और आप एक्रोडॉन्ट और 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 कौन सा पढ़ा था, थीकोडॉन्ट, एक्रोडॉन्ट, ब्यूनोडॉन्ट, नहीं नहीं थीकोडॉन्ट, एक्रोडॉन्ट, ओहो मैं कैसे भूल गई, कैसे भूल गई, हाँ एक्रोडॉन्ट, प्लूरोडॉन्ट, प्लूरोडॉन्ट जो कि साइड साइड से अटैच होता है। चलो अब हम लोग बात करते हैं जीवन पे कितने बार वो अराइव होता है, आपके जबड़ों में कितने बार दांत आते हैं, बताओ मुझे कितने बार दांत आए थे, याद है कुछ की सब भूल गए? हमारे पूरे जीवन में भैया साहब दो बार दांत आते हैं, एक होते हैं दूध के दांत और एक होते हैं जवानी के दांत, समझे नहीं समझे? एक होता है भैया कौन सा दांत, दूध का दांत, और एक होता है जवानी का दांत, ठीक। दूध का दांत इसे आप मिल्क टीथ कहते हैं, ठीक है, इसे हम मिल्क टीथ कहते हैं, इसे हम टेम्परेरी सेट ऑफ टीथ कहते हैं, इसे हम डेसिडुअस सेट ऑफ टीथ कहते हैं।
Why it is called as temporary set of tooth? क्योंकि एक समय के बाद ना सारे ये झड़ जाते हैं, तो दूध के दांत ना सिर्फ दिखाने के लिए होते हैं, ओके। और डेसिडुअस का मतलब होता है झड़ जाना, तो दूध के दांत एक टाइम के बाद झड़ जाते हैं। पर सवाल ये है कि चार अपने पास दांत हैं, चार टाइप के, incisors, canine, premolar and molar, ठीक। अब अपने पास क्वेश्चन ये है कि कौन सा दांत, अब मैं पूरी कहानी अब यहाँ पे लिख के बताऊंगी, ठीक है। परमानेंट, अभी ये नोट वाला पॉइंट छोड़िए, अभी मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। देखो देखो देखो, ध्यान से समझो मेरी बात को, क्या बोल रही हूँ मैं कि जो मिल्क सेट ऑफ टूथ होता है, इन बच्चे बेचारे छोटे हैं, बाल गोपाल हैं ये लोग, क्या है इनके साथ परेशानी, ये परेशानी है इनके साथ कि इनका जो पह, अरे परेशानी क्या है, अच्छा ही है अब इतने, फर्स्ट जो टूथ आता है इनका, पहला दांत, ठीक, पहला दांत कब आता है इनका, फर्स्ट टूथ इनका आता है भैया छह महीने में, सिक्स मंथ में, ठीक। और सिक्स मंथ में आता कौन सा दांत है पहला, फर्स्ट इंसीजर। लिखते चलेंगे आप मेरे साथ अगर आप देख रहे हैं तो। दूसरा जो दांत आता है सेकेंड टूथ, हाँ सेकेंड टूथ, ये कब आता है, सेकेंड टूथ बताएंगे मुझे। सेकेंड टूथ आता है चौबीस महीने में, ट्वेंटी फोर मंथ में। सेकेंड टूथ नहीं, इसको सेकेंड टूथ थोड़ी कहेंगे, ओहो हो, सेकेंड टूथ नहीं बच्चों, लास्ट टूथ, लास्ट टूथ, ठीक। लास्ट टूथ आता है चौबीस महीने में, वो कौन सा होता है, वो होता है सेकेंड मोलार। अब ये फर्स्ट इंसीजर और क्या है ये भी मैं आपको बताती हूँ, ध्यान समझिए। ये आपने स्क्रीनशॉट लेना है इसका, ठीक है, फिर मैं आपको आगे बता रही हूँ। देखिए अब ध्यान से समझना बच्चों, देखो क्या बोल रही हूँ मैं। अब आपको ना मैं थोड़ा सा डेंटल फॉर्मूला, ये लिख लिया आप लोगों ने, फर्स्ट टूथ छः महीने में आता है जो कि फर्स्ट इंसीजर होता है, सेकेंड टूथ जो होता है वो आता, लास्ट टूथ जो होता है वो चौबीस महीने में आता है, और ये सेकेंड मोलार होता है। अब मैं ना आपको थोड़ी सी कहानी समझाना चाहती हूँ। डेंटल फॉर्मूला क्या होता है, डेंटल फॉर्मूला देखेंगे। डेंटल फॉर्मूला में हम लोग लिखते हैं अपर जॉ के बारे में डिवाइडेड बाय लोअर जॉ, मतलब ऊपर लिखेंगे अपर जॉ के दांत और नीचे लिखेंगे लोअर जॉ के दांत। समझ में आई बात? और अभी हम लोग ध्यान से समझिए, कैसे दिखाऊं मैं आपको, लुक एट दिस, ठीक है। देखो हम लोग ना अपने जॉ को ऐसा डिवाइड कर लेते हैं, we have to divide jaw like this. अब ध्यान से समझेंगे, डेंटल फॉर्मूला में हम लोग इधर के एक सेट का लेंगे अपर जॉ के, और इधर के एक सेट का लेंगे लोअर जॉ के, और इनको इंटू टू कर देंगे, क्योंकि जो दांत इधर हैं सेम टू सेम इधर भी हैं। फिर से समझें आप, डेंटल फार्मूला में हमको दांत कैलकुलेट करने होते हैं। Dental formula is the formula by which we calculate our tooths, number of tooths, teeths, ठीक है। तो ऊपर के जबड़े में बहुत सारे दांत हैं, तो हम क्या करते हैं कि बराबर दांत हैं जितने इधर है ना उतने ही राइट साइड पे भी है, तो हम क्या करते हैं यहाँ से इसको डिवाइड कर लिए। अब इधर के दांत लिख लिए अपर जॉ के और इधर के जॉ के दांत लिख लिए लोअर जॉ के, और इनको इंटू टू कर दिया, क्योंकि जो इधर है सेम टू सेम उतना ही नंबर इधर भी है। अगर कहीं चोट वोट नहीं लगी, गिरे विरे नहीं, टूटे वूटे तो नहीं है, ठीक है। हम्म, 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 हम्म। चलो आ जाओ। हाँ, तो ऊपर के जॉ में मिटा दिया सब मैंने, क्यों, बड़ी बेकार हूं मैं। Upper jaw divided by lower jaw, ऊपर के जबड़े के दांत और लोअर जबड़े के दांत, इंटू इंटू क्या करना है, टू, समझ गए? इंटू क्या कर लो भैया, टू। आप समझो, ऊपर के जबड़े में होते हैं इंसीजर, ऊपर के जबड़े में होते हैं कैनाइन, ऊपर के जबड़े में होते हैं प्रीमोलार और ऊपर के जबड़े में होते हैं मोलार। नीचे के जबड़े में भी सेम चीज होती है, इंसीजर होते हैं, कैनाइन होते हैं, प्रीमोलार होते हैं और मोलार होते हैं। अब इनको आपने क्या करना है, टू से इंटू कर देना है, ठीक। अब जो मिल्क सेट होता है ना, ध्यान से समझो, जो मिल्क सेट होता है ना, इनके पास प्रीमोलार एब्सेंट होते हैं, समझे आप? जो मिल्क सेट होता है उसमें प्रीमोलार पाए ही नहीं जाते, क्योंकि जबड़ा इतना छोटू सा है बेचारे का, प्रीमोलार कहाँ होगा, प्रीमोलार नहीं होता उनके में, नहीं होता है, ठीक है। अब मैं ना आपको डेंटल फार्मूला कैलकुलेट करके दिखा रही हूँ। ऊपर के जबड़े में टू, देखो वन जीरो प्रीमोलार तो है नहीं, two, same condition with this, क्योंकि जो ऊपर है वही नीचे है, जीरो टू इंटू टू कर दीजिए, क्योंकि जो राइट साइड में है वही same to same left side में है। अब देखो, जब आप टू का इंटू, ध्यान से समझेंगे, इधर देखो, आ जाओ आ जाओ, जब इस टू के इंटू इस टू के साथ करोगे तो आपके पास इंसीजर कितने आ जाएंगे, चार। इस टू का इंटू इस वन के साथ करोगे तो आपके पास कैनाइन कितने आ जाएंगे, दो। इस टू का इंटू जीरो के साथ करोगे तो प्रीमोलार तो है नहीं तो जीरो ही आएंगे। इस टू का इंटू इस टू के साथ करोगे तो फोर, सेम नीचे भी आ जाएगा फोर टू जीरो फोर। अब आपने इसको टोटल करना है, चार चार आठ और दो दस। ऊपर के जबड़े में छोटे बच्चे के पास दस दांत होते हैं, सेम नीचे भी, नीचे के जबड़े में, तो टोटल मिल्क सेट में कितने दांत होते हैं, ट्वेंटी। कितने दांत हो गए भैया, ट्वेंटी। फिर से समझें, incisors, canine, premolars and molars, ये ऊपर के जबड़े में भी है। Incisors, canine, premolars and molars नीचे के जबड़े में भी है। हम लोग एक साइड का कैलकुलेट कर रहे हैं, ऊपर के जबड़े का, नीचे के जबड़े का, और इसको इंटू टू कर देना है क्योंकि सेम टू सेम इधर भी है वही है।
अब ऊपर के जबड़े में इंसीजर जो छोटे बच्चे के पास होते हैं वो होते हैं चार, सेम नीचे के जबड़े में भी होंगे। केनाइन ऊपर के जबड़े में है दो, नीचे के जबड़े में भी दो हैं, ठीक है। हमने एक साइड का लिखा था तो इंसीजर दो आए, ठीक, दो तो दो इधर भी तो होंगे, तो हो गए चार। सेम एक साइड का केनाइन है एक, तो इधर साइड का भी एक हो गया तो दो, सेम नीचे के जबड़े में भी। प्रीमोलार्स नहीं होते छोटे बच्चे में because there is no toothless space, जगह ही नहीं खाली है, ठीक है। और मोलार्स होते हैं छोटे बच्चे में आठ, चार ऊपर और चार नीचे। इस तरीके से जब आप इसको टोटल करो, इसको इंटू नहीं करना है, इसको क्या करना है आपको प्लस करना है, you have to do the plus, ठीक है, एडिशन करना है। चार चार आठ दो दस, तो दस ऊपर वाले जबड़े में, दस नीचे वाले जबड़े में, तो एक छोटे बच्चे के पास टोटल बीस दांत होते हैं, जिसमें पहला जो दांत आता है वो होता है, कितने इंसीजर हैं अपने पास, ध्यान से देखें, we have eight incisors in the छोटा बच्चा, एट इंसीजर्स छोटे बच्चे में हैं। तो अगर एट को हम दो भागों में डिवाइड करें तो पहले इंसीजर जो होते हैं, पहले जो चार पेयर होते हैं, दो ऊपर और दो नीचे, ये सबसे पहले निकलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, इसका एक, एक बार आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसके बाद मैं परमानेंट सेट बनाऊंगी। हो गया ये, चलो अब आगे आ जाओ। हाँ। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है, नॉर्मली मैं छोटे बच्चे की बात नहीं कर रही हूँ, मैं डायस्टेमा बता रही हूँ आपको। देखिए क्या होता है, कई बार जबड़ा पूरा होता है, जैसे कि रैट हो गया, ठीक है, इन सब में ना जबड़ा पूरा होता है, फिर भी इनके में दांत कुछ नहीं आते। तो ऐसा नहीं होगा कि अगर इधर कोई दांत नहीं आ रहा, मान लीजिए किसी का प्री मोलार नहीं आ रहा है तो उसकी जगह पे मोलार आ जाए, नहीं, सबकी अपनी जगह डिसाइडेड है। कभी कभी वो दांत उनके प्रजाति में होता ही नहीं है, तो नहीं होता तो नहीं होने दो, वो जगह हमेशा खाली ही रहेगी। इसे आप कहते हैं diastema. So always a toothless space which always present into your जबड़ा और jaws is called as diastema. समझ में आई बात? ये हमेशा आपके प्रेजेंट ही रहता है, इसको आप हटा नहीं सकते, ठीक, इसको आप कहते हैं डायस्टेमा। परमानेंट सेट में आ जाइए। परमानेंट सेट में थर्टी टू नंबर है। कितने नंबर है? Thirty two. डेंटल फार्मूला, अच्छा पहला दांत तो बता दूं कब आता है, ध्यान से समझिए। फर्स्ट टूथ जो है, फर्स्ट टूथ, फर्स्ट टूथ कब आता है? फर्स्ट टूथ आता है भैया आपका कितने महीने में, नहीं कितने साल में, ये आता है अराउंड सिक्स इयर्स में। और लास्ट टूथ आता है आफ्टर ट्वेंटी फाइव, इससे आगे पहले भी आ सकता है, ठीक है। पहला जो टूथ आता है वो होता है इनमें फर्स्ट मोलार, पीछे वाले आते हैं सबसे पहले मोलार, फर्स्ट मोलार। ये फर्स्ट क्या है मैं आपको बताती हूँ। और इनके में आते हैं थर्ड मोलार। ये क्या है फर्स्ट और थर्ड अभी मैं आपको बताती हूँ। How many teeths we have in the adult set? Thirty two ना, थर्टी टू। चलिए देखते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो सबसे पहले हम लोग देखते हैं थर्टी टू। पहले डेंटल फॉर्मूला निकाल लेते हैं। आई सी पी एम upon I C P M into two. ठीक, अब हम लोग देखते हैं इसका डेंटल फॉर्मूला, किसका, एडल्ट सेट का। पहला दांत मैंने बता दिया कब आता है, two one two three, two one two three into two. Calculate करिए, इस टू को इस टू से कैलकुलेट करिए फोर, इस टू को वन से करिए कितना होगा टू, टू को टू से करिए फोर सिक्स, नीचे भी यही आएगा फोर टू फोर सिक्स। कितना हो गया, ऊपर आपको मिलेंगे सिक्सटीन, जोड़ लीजिए चार चार आठ दो दस छः सोलह और नीचे भी सोलह। How many teeths in the adult set, thirty two. निकाल लिया, कोई टेंशन नहीं। अब कैलकुलेट करिए टोटल आपके पास, ध्यान से समझना मेरी बात को कान खोल के, इंसीजर्स आपके पास कितने हैं, how many incisors you have, we have eight incisors. ठीक, how many canines you have, how many canines you have, you have four canines. How many premolars you have, you have eight premolars. How many molars you have, you have twelve molars, six in upper six in lower. ठीक, आप समझो अब क्या करना है अपने को, हम कैसे समझें कि फर्स्ट मोलार क्या है, सेकंड मोलार क्या है। आपके पास मोलार कितने हैं, बारह। कितने पे अब मोलार हैं बच्चों आपके पास, बारह। ठीक है, बारह हैं, मतलब क्या है, चार इधर, चार इधर, चार इधर, चार इधर। ठीक, तो चार दांत ऊपर, चार दांत इधर, चार दांत इधर, चार दांत इधर, तो आठ और आठ सोलह। ठीक, अब चार आठ और आठ सोलह है। ठीक है, अब पेयर्स की बात करिए, सोलह पेयर्स हैं, चार चार के पेयर बनाने हैं अपने को। ठीक है, अब सोलह, सॉरी बोल रही हूँ, बारह, चार और मतलब दो इधर, बारह अपने को बनाने, तीन तीन छः, तीन नौ और तीन बारह। चार मैंने बोल दिया, सॉरी चार नहीं बारह है ना मोलार्स अपने पास, चार कैसे, चार से तो सोलह हो जाएंगे। तो तीन मोलार ये हो गए, तीन मोलार ये हो गए, तीन मोलार ये हो गए, तीन मोलार ये हो गए। ठीक, ओके डन। अब आपने क्या करना है, मैं आपको ध्यान से समझिएगा। आपको चार चार के पेयर बनाने हैं। चार चार के पेयर क्यों बनाने हैं, क्योंकि अगर कोई दांत इस जबड़े में निकल रहा है तो सेम टाइम पे इस जबड़े पे भी निकलेगा, इस जबड़े पे भी निकलेगा, इस जबड़े पे भी निकलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि पहले ये निकल जाए, ये निकल जाए, ये निकल जाए, ये निकल जाए, ऐसा नहीं होगा। अगर ये दांत निकल रहा है तो साथ ही साथ ये भी निकलेगा, साथ ही साथ इधर वाला भी निकलेगा, साथ ही साथ ये निकलेगा। तो एक बारह मोलार्स हैं, तो एक बार में कितने मोलार्स आएंगे, चार। दूसरे बार में कितने आएंगे, चार और, और तीसरे बार में कितने आएंगे, चार और, तो हो गए बारह। ठीक है, तो कुल मिला के ये है कि इसमें चार दांतों का ग्रुप है, क्योंकि जो इधर आएगा वही इधर भी आएगा, वही इधर भी आएगा, वही इधर भी आएगा।
तो फर्स्ट मोलार का मतलब ये है कि how many molars we have, we have 12 molars, 12 molar हैं, जिसमें 4 मोलार एडल्ट सेट में सबसे पहले आते हैं, मतलब ये वाले, ठीक है, 1 2 3 4, ठीक। दूसरा कौन सा दांत आता है? दूसरा आता है इंसीजर। अब इंसीजर के भी कितने दांत हैं भैया? 8। अब 8 हैं तो एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, तो कितने हो गए? 4, ठीक। तो फर्स्ट इंसीजर पहले आता है, मतलब कितने इंसीजर के दांत आएंगे? 4, ठीक, ओके। उसके बाद दूसरा इंसीजर भी आता है, मतलब फिर वही एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, तो कितने हो गए? 4। कुल मिला के बात यह है कि हर बार जब आप बोलते हैं फर्स्ट मोलार तो 4 दांत आएंगे। अगर आप बोल रहे हैं फर्स्ट इंसीजर तो कितने दांत आएंगे? 4 दांत, 2 ऊपर 2 नीचे। अगर आप बोल रहे हैं सेकेंड मोलार तो कितने दांत आएंगे? एक चार, दो ऊपर दो नीचे। अगर आप बोल रहे हैं थर्ड मोलार तो कितने आएंगे? 2 ऊपर 2 नीचे। बस फर्स्ट मोलार बोल रहे हो मतलब ये मोलार सबसे पहले आता है, सेकेंड मोलार बोल रहे हो मतलब ये बाहर इस फर्स्ट के बाद आता है, थर्ड मोलार मतलब इसके बाद आता है, सेकेंड के बाद। अब मैं आपको लिख के बता रही हूं कि इरप्शन ऑफ टूथ का सीक्वेंस क्या है। इरप्शन ऑफ टूथ कौन सा कब आता है, ध्यान से देखेंगे आप लोग, ध्यान से देखो। सबसे पहले आता है फर्स्ट मोलार, कैलकुलेट कर लीजिएगा, इतना ही आएगा। फर्स्ट मोलार मतलब कितने दांत? 4। फिर आता है फर्स्ट इंसीजर, फर्स्ट इंसीजर कितने दांत हो गए? 4। फिर आता है सेकेंड इंसीजर, कितने हो गए? 4। फिर आता है, अ, फर्स्ट प्रीमोलार 4। फिर आता है सेकेंड प्रीमोलार, कितने हो गए? 4। फिर आते हैं केनाइन, केनाइन तो 4 ही है तो फर्स्ट सेकंड कुछ होगा नहीं। फिर आता है सेकेंड मोलार, सेकेंड मोलार कितने हो गए? 4। और लास्ट में आते हैं थर्ड मोलार, ठीक, तो कितने हो गए? 4। अब आप कैलकुलेट कर लो, आप कैलकुलेट करो, 4 प्लस 4 8, 8 प्लस 4 12, 12 4 16, 16 4 20, 20 4 24, 24 4 28 और 28 4 32, कितने दांत हो गए? 32। ठीक, ऐसा ही यहां पर भी कैलकुलेशन लिखा हुआ है। तो एडल्ट सेट में सबसे पहले आते हैं फर्स्ट मोलार, 2 उधर 2 इधर, 4। तो हमें 4 4 के ग्रुप बनाने, 2 2 का ग्रुप यहाँ नहीं बनेगा क्योंकि जो ऊपर के जबड़े में है वही नीचे के जबड़े में है, जो इस साइड है वही इस साइड भी है, तो 4 4 का ग्रुप। फर्स्ट मोलार पहले आता है, फिर फर्स्ट इंसीजर आता है, फिर उसके बाद सेकंड इंसीजर आता है, 4 4 आएंगे जो इधर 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 इधर। फिर आता है फर्स्ट प्री मोलार, 2 इधर 2 इधर, फिर आते हैं सेकंड प्री मोलार, 2 इधर 2 इधर, फिर आते हैं केनाइन। केनाइन का फर्स्ट और सेकंड क्यों नहीं दिया? क्योंकि केनाइन तो बेटा आपके पास जो है 4 ही है ना, केनाइन कितने हैं आपके पास? 4 ही हैं, ठीक है, समझ में आई बात। तो, अ, देखिए केनाइन आपके पास कितने हैं? केनाइन आपके पास 4 ही है ना, 2 ऊपर और 2 नीचे, तो फर्स्ट सेकंड क्यों लिखना है इसमें। फिर आते हैं सेकंड मोलार, वो भी कितने? 4, और थर्ड मोलार 4। अब थर्ड मोलार के बारे में यहाँ पे मैं हाईलाइट करके लिख दे रही हूँ, बहुत सारी चीजें बताई मैंने आज। थर्ड मोलार जो होता है बच्चों, थर्ड मोलार ये होता है आफ्टर 25। कब होता है? आफ्टर 25। और इसे आप कहते हैं विजडम टूथ। क्या कहते हैं भैया? विजडम टूथ, विजडम टूथ, ठीक है। इसे आप क्या कहते हैं? विजडम टूथ। और ये 25 साल के बाद ही आएगा। समझ गए? समझी गई ली? इसमें कोई टेंशन परेशानी तो नहीं है, ठीक है। तो इसका पहले एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप, फटाफट से ले लो। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। ये पूरी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अ, किस रेफरेंस में? Teeth के रेफरेंस में, ठीक है। बहुत सारे लोग इतना डिटेल से पढ़ाएंगे नहीं, पर you should know बच्चों कि आपका क्या कहानी है, ठीक है। ठीक है, समझ गए आप लोग, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं इसमें? दांत हो गया अपना। अच्छा, डेंटल फार्मूला डायस्टेमा समझ में आया कि जबड़ा जो होता है उसमें बताया, कई दो बार और बताया तो एक बार और बता देती हूँ कि जबड़े में प्री मोलार की जगह पे कभी मोलार्स नहीं आ सकते, मोलार्स की जगह पे कभी प्री मोलार्स नहीं जा सकता, प्री मोलार की जगह कभी कैनाइन नहीं आ सकता। तो अगर किसी जानवर में प्री मोलार नहीं आता बच्चों, प्री मोलार नहीं आता है तो टेंशन नहीं लेना है, उस जगह पर कुछ नहीं रहेगा। And the toothless space is called as diastema. अच्छा, ये जो विजडम टूथ है ना, ये वेस्टिजियल ऑर्गन है, ठीक है। It is a vestigial organ. ये आप ना ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे भी, हालांकि मैंने जो है तो टेंथ में बताया भी होगा टेंथ वालों को, तो वेस्टिजियल पार्ट होता है, ओके। तो एक बार फिर देख लेते हैं, वी हैव 32 टीथ्स, ठीक है। We have 12 molars in which first molar, first जो चार मोलार्स होते हैं वो सबसे पहले आते हैं, उसके बाद फर्स्ट इंसीजर दो पर दो नीचे आते हैं, फिर सेकंड इंसीजर फिर दो पर दो नीचे आते हैं, फिर उसके बाद फर्स्ट प्री मोलार्स आते हैं, ठीक है, फर्स्ट प्री मोलार दो ऊपर दो नीचे, और फिर सेकंड प्री मोलार दो ऊपर दो नीचे, और फिर कैनाइन दो ऊपर दो नीचे, क्योंकि चार ही कैनाइन्स हैं। उसके बाद सेकंड मोलार दो ऊपर दो नीचे, और थर्ड मोलार 25 साल के बाद दो ऊपर दो नीचे। अच्छा, बहुत सारे लोगों में 25 के पहले भी आ जाता है, पर आइडियली 25 के बाद। लोग कहते हैं इसको अकल दाढ़, जिसकी अकल ज़्यादा है उसके में विजडम टूथ है, पर ये वेस्टिजियल ऑर्गन है। जो आदिवासी लोग थे वो बहुत ज़्यादा चबाने पे विश्वास रखते थे, बस मतलब खूब ज़्यादा चबाओ खाओ, तो बहुत ज़्यादा जबड़ा चौड़ा था, तो ये दांत आसानी से आ जाते थे। अब क्या, अब जबड़ा छोटा हो गया, अब नहीं आते, अब अपन पका के भी खाना शुरू कर चुके हैं। आगे की कहानी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अच्छा, ये हो गया है अपना। अच्छा, कुछ मैं डेंटल फार्मूलाज आपको और बताती हूँ, जैसे कि मैं आपको रैट का डेंटल फार्मूला बताती हूँ, इसको भी आप नोट डाउन करिएगा। रैट का dental formula is 1003 upon 1003 into 2। Calculate करिए, 2 का 1 से इंटू 2, 0 से इंटू 0, 0, 3 से इंटू 6, तो 2006, 2006 कितने हो गए? 8 दांत ऊपर 8 दांत नीचे, 16। ठीक है, ये हो गया रैट का डेंटल फार्मूला। कोई दिक्कत परेशानी ना हो। मैं आपको बताती हूँ ओपसम का। ओपसम हम लोगों ने कहाँ पे पढ़ा है? एग लेइंग मैमल्स में पढ़ा है। पूरे एनिमल किंगडम में सबसे अधिक दांत इसी के पास होते हैं। ठीक है, देखते हैं, आइए।
Five one three four upon five one three four into करेंगे तो ध्यान से देखिए, five one three four upon five one three four, ten two ten two six eight, ठीक है, टेन टू सिक्स एट कितने हो गए टोटल करेंगे अगर आप तो आपको करीब फिफ्टी मिलेगा। तो ओपोसम हैज द फिफ्टी टीथ्स, पूरे एनिमल किंगडम में सबसे ज्यादा दांत इसी के पास होते हैं, ठीक है, आई बात समझ में। नाउ अब हम लोग बात करते हैं, ये आप स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, रैट के पास हो गए कितने दांत, सोलह दांत, ओपोसम के पास हो गए पचास दांत, ठीक है। रैबिट का देख लेते हैं एक बार डेंटल फॉर्मूला, आ जाओ, आओ बच्चों तुम्हें सिखाऊं रैबिट का डेंटल फॉर्मूला, पढ़ के मजा आएगा और फिर उदम मचाएंगे, ठीक है। सो रैबिट का डेंटल फॉर्मूला टू, ठीक है, एक्चुअली रैबिट के पास टोटल होते हैं अट्ठाईस दांत, ठीक है, two zero two three one zero two three, ठीक है। तो कैलकुलेट करेंगे चार जीरो चार छः, चार जीरो चार छः, तो चौदह ऊपर चौदह नीचे, ट्वेंटी एट। ये हो गया रैबिट का डेंटल फॉर्मूला। हॉर्स और पिग के पास they have forty four teeth, teeth, horse and pig, ठीक है। हॉर्स के पास और पिग के पास होते हैं total forty four teeth. Three one four three upon three one four three calculate करेंगे घर पे तो आएगा फोर्टी फोर, ठीक है। इसी तरीके से एलिफेंट के पास होते हैं चौदह Teeth, ठीक, okay, one zero zero three one one zero zero three into two कितना हो गया, वन टू जीरो जीरो सिक्स, ठीक है, टू जीरो जीरो सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया वन जीरो जीरो सिक्सटीन हो गए तो, ठीक है, तो हो गए सिक्सटीन दांत, ठीक। तो ये हो गया टोटल कहानी इसकी, ओके। ये एक्चुअली टू है बच्चों, ये फोर होगा, ठीक है, तो उसके पास चौदह दांत होते हैं। सो ये हो गया डेंटल फॉर्मूला किसका, रैबिट का हो गया, हॉर्स एंड पिग का हो गया, एलिफेंट का हो गया, ओपोसम का हो गया। तो ये स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, आगे बढ़े, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। टूथ हो गया है शायद, देखो तो यहाँ पर मैंने एक इमेज लगा रखी है, इस इमेज में आपको और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Two one two actually incisor canine molar, इसमें प्री मोलार लिखा ही नहीं है इसमें। Two one two upon two one two, वैसे होता है two zero incisors canine pre molar, two one zero two two one zero two, पर प्री मोलार तो है नहीं, तो बीस हो गए छोटे बच्चे के और थर्टी टू हो गए अपने, जिसमें पच्चीस के पहले तक आ जाते हैं अट्ठाईस और मतलब सत्रह से पच्चीस तक आते हैं बाकी के चार दांत, third molar. So this is all about the teeth, ये हुआ दांत के बारे में।
I hope you learn and enjoyed the video. दांत में इसके अलावा और क्या ही पूछेगा यार, सब तो पढ़ा दिया मैंने, ठीक है। सो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको अगली कोई चीज़ पढ़ाऊंगी जिसमें बहुत बेहतरीन कोई मजा आने वाला है, ठीक है, टंग पढ़ाऊंगी, ठीक। तो कैसे जीभ लबलबाती है इसके बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए, टूथ्स टीथ्स को बार बार रिवाइज करिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक आध क्वेश्चन इससे आ सकता है। So see you in the next class.